इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपने दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए Assignment को Submit कर दिया है या फिर करने वाले हैं तो Assignment को Submit करने के बाद आपको एक ज़रूरी काम करना है। अगर नहीं करते हैं तो बाद में फिर आप प्रॉब्लम में पड़ सकते हैं। तो इसके बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। IGNOU में जब आप Assignment को Submit करते हैं तो Assignment Submit करने के लिए आपको अलग अलग मेथड बताए जाते हैं। किसी में ऑफलाइन, किसी में स्पीड पोस्ट के माध्यम से, किसी में गूगल फॉर्म के लिंक के माध्यम से और किसी में ईमेल के माध्यम से। और इसमें क्या है कि Assignment को Submit करने के बाद आपको अलग अलग प्रूफ दिया जाता है। अब जो मैं आपको बता रहा हूं इसको आप ध्यान से सुनिए। जब Assignment को आप ऑफलाइन स्टडी सेंटर पर या फिर रीजनल सेंटर पर Submit करते हैं तो आपको एक ऐसा स्लिप दिया जाता है जिसमें आपको बताया जाता है कि आपने कितने सब्जेक्ट का Assignment Submit किया है। तो ये जो स्लिप रहता है ये आपको Assignment को Submit करने के बाद लेना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। क्यों जरूरी होता है वो अभी आपको आगे वीडियो में पता चल जाएगा। तो अगर आपको एक ऐसा स्लिप दिया गया है Assignment को Submit करने के बाद तो इसे आप बहुत ही संभाल करके रख लीजिए। या फिर क्या होता है कि जब आप Assignment को गूगल फॉर्म के लिंक के माध्यम से Submit कर देते हैं तो Assignment को Submit करने के बाद आपके पास एक ऐसा कंफर्मेशन ईमेल आता है जिसमें आपको बताया जाता है कि जो आपका Assignment है वो सफलतापूर्वक Submit हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। तो ये जो ऐसा कंफर्मेशन ईमेल आता है ये भी आपको संभाल करके रखना होता है। इसका या तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर इसको आप कहीं पर और सेव करके रख सकते हैं। कब तक रखना है वो अभी आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। साथ ही में क्या होता है कि कई बार ये होता है कि जो ऐसा कंफर्मेशन मेल है वो नहीं आता है, तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं कि जब आप Assignment को Submit करते हैं तो इस तरीके से बताया जाता है कि जो आपका Assignment है वो Submit हो चुका है। तो ऐसा जो स्क्रीनशॉट आता है इसे आप टाइम और डेट के साथ स्क्रीनशॉट लेकर के रख लेना। या फिर कई बार ये होता है कि Assignment को आपको कोरियर के माध्यम से Submit करने के लिए बताया जाता है, तो जब आप Assignment को कोरियर के माध्यम से Submit करते हैं तो आपको एक ऐसा प्रूफ दिया जाता है कि आपने जो कोरियर किया है उसका ये पार्सल नंबर है। तो यहाँ पर जो पार्सल नंबर रहता है ना और ये जो पूरा स्लिप रहता है ये आपको संभाल करके रखना होता है। यहाँ पर ये जो ट्रैकिंग नंबर दिया जाता है इससे आप इसको और डिटेल में चेक कर सकते हैं कि आपका जो Assignment है आपने जहां पर भेजा है वहां पर पहुंचा है या फिर नहीं। ये जो ट्रैकिंग रहता है इसे आप India post dot G O V dot in के वेबसाइट पर ट्रैक करेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से आपको बताया जाता है कि आपका Assignment अभी कहाँ तक पहुंच चुका है। जहां पर आप भेजते हैं अगर यहाँ पर आपको स्टेटस में बताया जाता है आइटम डिलीवरी कंफर्म्ड, तो इसका मतलब यह है कि आपने जहां पर Assignment को भेजा है वहां पर पहुंच गया है। तो ऐसा यहाँ पर लिखा हुआ आ जाता है, तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए। और कई बार आपको ईमेल के माध्यम से Submit करने के लिए बताया जाता है, तो ईमेल से जब आप Assignment को Submit करते हैं तो आप जब ईमेल को सेंड कर देते हैं तो सेंड बॉक्स में एक मेल चला जाता है जो आपने सेंड किया है और इसमें पूरा डिटेल में लिखा हुआ रहता है कि आपने कौन से तारीख को कितने सब्जेक्ट का असाइनमेंट Submit किया है और पीडीएफ फाइल भी रहता है। तो ये जो ईमेल रहता है ये आपको संभाल करके रखना होता है। और अब बात करते हैं कि ये सब चीजें आपको संभाल करके क्यों रखना होता है। तो IGNOU में क्या होता है कि जो असाइनमेंट चेकिंग का प्रोसेस है इसमें काफी ज्यादा समय लगता है। जब आप असाइनमेंट को Submit कर देते हैं तो इंस्टेंटली ही इसका नंबर अपडेट नहीं होता है। नंबर अपडेट होने में चार से पांच महीने का समय लग जाता है और इस पूरे प्रोसेस में कई बार ये होता है कि जो आपका असाइनमेंट है वो गुम हो जाता है और ऐसे में आपका जो नंबर है वो अपडेट नहीं हो पाता है, या फिर बहुत से बच्चों का नंबर अपडेट हो जाता है लेकिन आपका एक या फिर दो सब्जेक्ट का जो स्टेटस है वो अपडेट नहीं होता है। तो ऐसे में फिर आपको रीजनल सेंटर या फिर स्टडी सेंटर से कॉन्टेक्ट करना होता है और जब आप उनसे कॉन्टेक्ट करेंगे तो वो आपसे मांगेंगे असाइनमेंट सबमिशन का प्रूफ कि आपने जो असाइनमेंट को Submit किया है उसका आपके पास कोई प्रूफ है या फिर नहीं। तो ये जो स्लिप रहता है ये आपको दिखाना होता है, या फिर ये जो ईमेल रहता है ये आपको दिखाना होता है, या फिर ये जो स्क्रीनशॉट रहता है ये आपको दिखाना होता है और आपको प्रूफ करना होता है कि आपने असाइनमेंट को Submit कर दिया है और स्टडी सेंटर या फिर रीजनल सेंटर की तरफ से नंबर अपडेट नहीं किया गया है। तो जब आप प्रूफ कर देते हैं तो फिर आपका जो असाइनमेंट का नंबर है वो अपडेट कर दिया जाता है। तो इसीलिए ये सब चीजें संभाल करके रखना होता है। कब तक रखना होगा? जब तक आपके असाइनमेंट का नंबर अपडेट नहीं हो जाता है तब तक आपको ये संभाल करके रखना होगा। और जब आपका नंबर अपडेट नहीं होता है तो आपको ये जो आईग्राम का पोर्टल बनाया गया है यहाँ पर आपको कंप्लेंट रजिस्टर करवाना होता है। यहाँ पर आपको असाइनमेंट सेलेक्ट करना होता है, फिर आप यहाँ पर ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अपना डिटेल्स देना होगा और जो प्रूफ है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना होता है। Submit पर क्लिक करते हैं तो कंप्लेंट रजिस्टर हो जाता है और फिर जो आपका असाइनमेंट का नंबर है इसको अपडेट कर दिया जाता है। तो ये सब चीजें संभाल करके आप रख लीजिए। अगर इसको आप फेंक देते हैं या फिर ये गुम हो जाता है और बाद में अगर आपका असाइनमेंट का नंबर अपडेट नहीं होता है तो फिर आप प्रॉब्लम में पड़ सकते हैं। तो इसलिए ये सब चीजें आप संभाल करके रख लीजिए। इस वीडियो के माध्यम से आपको इतना ही बताना था। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक नीचे दिया हुआ है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।